ओम शांति। रूहानि खातिरी में आपका फिर से स्वागत है। आज बाबा हमें अमृत वेले की याद के बारे में समझा रहे हैं कि हमारी अमृत वेले की याद कितनी पावरफुल होनी चाहिए और उसका सारे दिन पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो बाबा ने कहा, विशेष अमृत वेले पावरफुल स्थिति की सेटिंग करो। पावरफुल स्टेज अर्थात बाप समान बीज रूप स्थिति में स्थित रहने का अभ्यास करो। जैसा श्रेष्ठ समय है वैसी श्रेष्ठ स्थिति होनी चाहिए। साधारण स्थिति में तो कर्म करते भी रह सकते हो, लेकिन यह विशेष वरदान का समय है। इस समय को यथार्थ रीति यूज करो तो सारे दिन की याद की स्थिति पर उसका प्रभाव पड़ेगा। बाबा ने कहा कि साधारण स्थिति में तो कर्म करते भी रहते हैं, लेकिन जो अमृत वेले का समय है वह विशेष वरदानी समय है, तो उस समय को हमें विशेष विधि पूर्वक याद में बैठने का अभ्यास करना है। तो जितना अभ्यास हमारा बढ़ता जाएगा उतना ही अनुभव होगा और उस अनुभव का प्रभाव पूरे दिन की स्थिति पर पड़ेगा। तो हमें इस पर विशेष अटेंशन देना है। ओम शांति।